Welcome to our technical channel, technical module में, आज हम बात करेंगे LG का एक नाया smartphone के बारे में, जिसका नाम है LG W30 Pro, ठीक है? तो चलिए देख लेते हैं इस phone का क्या क्या है, special specification, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, फास्ट इसके variant के बारे में जान लेते हैं, इसका जो variant है, वो है 4GB और 64GB internal storage है, औ इसके आप जो memory है, उसको आप expand कर सकते है, 512GB तक, और इसका जो color variant है, वो है midnight blue और midnight purple, दो ही color में मौझूद है, अब इसका design के बारे में बात कर लेते हैं, इसका जो body है, वो polycarbonate से बना हुआ है, और in hand fill देता है, यानि के stylish भी है, अब इसका camera के बारे में बात कर लेते हैं इसका rare camera, triple AI camera मौझूद है, main जो sensor है, वो 30MP है, और इसमें आप 8X तक zoom कर सकते हैं, और ये low light sensor भी है, और दूसरा जो sensor है, वो है 8MP, एक मेगापिक्सल, ये है wide angle lens के लिए, और तीसरा जो है, वो है 5MP, 5MP आपका depth sensor की काम करेगा, इसका font में जो camera है, वो है 16MP, इसको आप पूरी तरह से selfie, duty इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको उपर, आप इसके display के बारे में जान लेते हैं, इसका जो display है, वो है water drop notch के साथ, HD plus resolution के साथ, और इसका display का size है 6.21 inch, इस phone में आपको dedicated SIM slot देखने को मिलेगा, double 4G SIM के साथ, एक micro USB card भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इस phone का sound quality के बारे में हम जान लेते हैं, इसमें एक नया technology का sound इस्तेमाल किया गया है, जो है LG super pulse quality का sound system इसमें डाला गया है, और ऐसे भी हम जानते हैं कि LG में जो sound system है, वो बहुत ही वरिया होता है, अब इसका OS के बारे में बात कर लेते हैं, इस 1.15 Android वर्षन देखने को मिलेगा इसमें फिंगर्पिन सेंसर फेस अनलोक जितने भी और भी बहुत सारे सेंसर है वो सब कुछ इसमें मौझूद है अब मेन बात है इसका प्रोसेसर के बारे में इसमें जो प्रोसेसर है कॉलकॉम स्नेप्रागान 632 का चीपसेट इसमें मौझूद है वो चीपसेट 14 नैनोमीटर के उपर पेस्ट है और 1.8 गीगाहस का क्लॉक स्पीड इसमें मौझूद है और इस फोन का जो N22 स्कोर है वो करीब 1,35,000 के आसपास आता है आब इसके बैटरी के बारे में जान लेते है इस फोन में 4,050 mAh का बैटरी मौझूद है और इसमें टाइट C पोड भी है इसलिए के इसमें क्वीक चार्ज साबड करता है 3.0 और 35 मिनिट में 50% चार्ज आपको हो जाता है और आप जब इस फोन को नया पार्चेस करेंगे तो आपका बॉक्स में एक USB केबल होगा एक सिम ट्रेजेक्टर टूल होगा और और एक 3.0 क्वीक चार्ज आर इसमें मौझूद होगा और फोन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा तो यह था आज का वीडियो का पूरी डीटेल्स आपको इस वीडियो का अच्छा लागा तो लाइक कर देना आपके फ्रेंग के साल भी शेय लाइके हैं